हेलो मेरी फैमिली, कैसे हो आप? मैं आरडी तमाम डिजिटल दुनिया के दोस्तों का स्वागत करता हूँ एक और मैथ्स के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन और कमाल के उनके सॉल्यूशन के साथ मैं हाजिर हूँ। ये 26 अक्टूबर 2018 यूपी police constable का प्रीवियस पेपर के कुछ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। इन क्वेश्चंस को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। क्या बेटर अप्रोच आपकी एग्जाम में होनी चाहिए थी? UP police constable exam 26 October 2018 में ये आपसे पूछा गया था। तो आज हम बात करेंगे कि ये जो क्वेश्चन है उन्हें आप कैसे सोल्व कर सकते थे। मेरी भाजकता के वीडियो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, आप वहां से जाकर उन्हें देख सकते हैं और ऐसे प्रश्नों को बहुत इजी तरीके से सोल्व कर सकते हैं। प्रश्न देखिए आप 42 पे गौर कीजिए, जो सबसे बड़ी चार अंकों वाली संख्या क्या है जो 15, 25, 35 प्रत्येक द्वारा विभाजित करने योग्य है। ऐसा आपको एक नंबर चूज करना है जो नीचे चार ऑप्शनों में जो आपके चार अंकों की बड़ी संख्याएं दे रखी हैं उनमें सबसे बड़ी होनी चाहिए। पहली बात तो उसकी ये है, यानी चार ऑप्शनों में बड़ी से बड़ी होनी चाहिए। ये थोड़ी सी ध्यान देने वाली है बात। अब बड़ी से बड़ी कैसे होनी चाहिए उसे देखिए। अब परीक्षा में ऐसा नहीं है कि आप उनका एलसीएम लेंगे, फलां लेंगे, ऐसा कुछ भी करते हुए नहीं पाए जाएंगे। मेरी एक छोटी सी बात को सुनिएगा। इन चार में से पहले तो ये देखिए बड़ी कौन सी है, तो आप कहेंगे सर इनमें सबसे बड़ी निन्यानवे पिचहत्तर होगी, ये पहले वाली सबसे बड़ी है। इस पहली को जांचें, कैसे जांचेंगे आप वो सुनिए। 15 का भाग किन संख्याओं में जाता है? 15 का भाग सिर्फ उन्हीं संख्याओं में जाता है मेरे भाई जिन संख्याओं में 3 का पूरा भाग जाता हो और 5 का जाता हो। तो 5 का तो इसमें जाता ही जाता है। आप 3 से और जांच लें, 3 का भाग कौन सी संख्याओं में जाता है? आप कहेंगे सर अंकों को जोड़ते हैं, जैसे 9 और 1, 9 और 9 18 हो गया, 18 और 7 25, 5 30 हो गया। तो ये 3 से भी भाजित है और 5 से भी भाजित है, यानी कि 15 का भाग इस फर्स्ट वाले विकल्प में जाएगा। अब मैं कहूं 25 का भाग, तो 25 का भाजकता का नियम होता है 25 का भाग उन संख्याओं में जाता है जिनके लास्ट दो अंक, देखिए 5 के लिए तो एक अंक देखते हैं और 25 के लिए आप दो अंक देखते हैं। अब दो अंक कैसे देखते हैं वो सुनिए, या तो लास्ट में डबल जीरो हो तो चला जाता है, या लास्ट में 25 मौजूद हो, यानी 25 के पहाड़े में आने वाला व्यक्ति मौजूद होना चाहिए। लास्ट के दो अंकों में 25 का पूरा भाग जाना चाहिए। तो देखिए 25 का तो चारों ऑप्शनों में ही जाता है, किसी के 25 है लास्ट में, किसी के 75 है, तो 25 से तो सभी डिविजिबल है। तो 25 को तो छोड़िए, 25 का तो चारों ऑप्शनों में ही भाग जा रहा है। मैंने 3 से जांचा, 5 से जांचा। अब देखिए 35 का भाजकता का नियम होता है सात गुणा पांच, यानी जिन संख्याओं में 5 का भाग जाए और 7 का भाग जाए उनमें 35 का भी भाग जाता है। तो 5 का तो तमाम ऑप्शनों में जाता है, बस आपको क्या जांचना है मेरे भाई, तो आप कहेंगे सर 7 का और जांच लीजिए। तो मैं पहले ऑप्शन में 7 का भाग दे के देखता तो आप कहते सर पहले में हम 7 का भाग देते हैं तो यहाँ 7 एकम 7, 2 बचेगा, फिर 7 चौक अट्ठाईस, और इस पहले में 7 का भाग भी गया, जिसमें 25 का भाग गया, 5 का भाग गया और 7 का भाग गया, तो फिर इसके अंदर 35 का भी भाग जाएगा। तो सबसे बड़ी संख्या क्या हो गई, निन्यानवे पिचहत्तर सबसे बड़ी संख्या इसमें से हो गई। तो अब आप समझ गए होंगे जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप ऐसे नहीं है कि उन्हें 15 से जांचें या 35 से जांचें, सिर्फ आपको क्या करना है उनके टुकड़ों में, जैसे किसी का भाजकता का नियम डायरेक्ट आता है वो तो करेंगे ही करेंगे। 25 से मैं ऑप्शनों को जांचता तो आप कहेंगे सर 25 का तो सभी में जा रहा है, तो फिर इसे मैं छोड़ देता। फिर 25 का जा रहा है तो जैसे 5 का तो सभी में ही गया, 25 5 का तो जा ही रहा है, तो 5 के बाद यहाँ 3 बच गया, 5 के बाद यहाँ 7 बच गया। अब 7 का और 3 का जांचता, अब 3 का जांचना आसान होता है, अंकों का टोटल कर करके देख ले। तो पहले ऑप्शन में 3 का जाता है, दूसरे में 7 और 18 और 7 25, दूसरे में 3 का नहीं जाता है। यहाँ 9 और 8 17 और 5 22, 2 24, इस चौथे में 3 का भाग जाता है, और 7 और 5 12 और 9 और 8 17, इसमें नहीं जाता। यानी तीसरे ऑप्शन में और दूसरे ऑप्शन में तो 3 का भाग ही नहीं जाता, तो 3 से ही मैं इन ऑप्शनों को एलिमिनेट कर देता। तो अब आप कहेंगे कि सर 7 का भाग और दे लीजिए। अब इस लास्ट वाले में देखिए 7 का भाग देते 1 28, फिर 25 में नहीं जाता, इसमें 7 का नहीं जाता, तो सबसे बड़ा नंबर कौन हो जाता, ए हो जाता। चलिए 43वें नंबर का क्वेश्चन देखिए, मैसेप क्या होता है उसे सुनिए आप। आप कहेंगे सर मैसेप क्या होता है, कई सारी विधियां होती हैं, लेकिन आप परीक्षा में क्या करेंगे, मेरी एक छोटी सी बात का ध्यान रखना आज के बाद में, जब भी आपको मैसेप निकालना हो तो दो विधियां होती हैं। पहले वाली तो विधि होती है कि इनका अनुपात बनाएं आप। सुनिए, अनुपात, जब कोई छोटा नंबर हो तो आप सिर्फ उनका अनुपात बनाएं। अब आप कहेंगे कि सर हम अनुपात तो बना सकते हैं, 150 को किसी संख्या से काट सकते हैं क्या? तो इनका जो एचसीएफ निकालें वो जिससे आप काटे जाएं उसको, यानी कटने वाली संख्या को एचसीएफ कहते हैं, मैसेप कहते हैं। इन तीनों में कॉमन कटने वाली, कॉमन कैसे? अब आप चाहते हैं कि सर इनमें 25 का भाग जाता है, तो आप कहेंगे सर 25 इनका मैसे मानते हैं, तो पहले अनुपात बनाइए, पच्चीस की डेढ़ सौ।
पच्चीस निम्मे दो सौ पच्चीस, और यहाँ पच्चीस का भाग देंगे तो आप कहेंगे सर पच्चीस एकम पच्चीस, पंद्रह बार जाएगा। बिल्कुल आसान, ये भी सही है। लेकिन मैंने कहा कि इनके अनुपात बनाइए आप, तो अब आप कहेंगे कि सर अनुपात तो बने, लेकिन कुछ ऐसे बने हैं जो अभी और कटते हैं। नहीं मेरे भाई, कटते नहीं हो, और कटने नहीं चाहिए, तो और काटो इससे। तो आप कहेंगे सर हमने तीन से और काट लिया, तो इसे तीन से और काटा, तो तीन दुआ छह, तीन तिया नौ और पांच तिया पंद्रह। अब देखिए ये ऐसे अनुपात, यानी इनको काटते जाइए काटते जाइए, एक ऐसा अनुपात आ जाएगा जो उसके बाद कटेगा नहीं। तो यहां जिस जिस से काटा आपने, जिस जिस से कॉमन काटा, कॉमन काटा, वो इनका एचसीएफ होगा। तो पिछहत्तर इनका एचसीएफ होगा, महत्तम समावर्तक होगा पिछहत्तर। समझ गए? बहुत सारे क्वेश्चन क्या यूपी पुलिस के प्रत्येक पेपर में आपके पास ऐसे प्रश्न आए हुए हैं। एसएससी जीडी, दिल्ली पुलिस, कई सारी कांस्टेबल एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन बहुत बार आए हैं। तो आप आज के बाद में जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको करना यह है कि ये जो नंबर होते हैं सिर्फ और सिर्फ आपको उन नंबरों को क्या करना होता है, काटिए आप तुरंत से, या फिर एक भाग विधि भी होती है, वो आप प्लेलिस्ट में जाइए और मेरा एलसीएम एचसीएफ का वीडियो पड़ा हुआ है, मैथ स्पेशल बैच के नाम से एक प्लेलिस्ट है या अलग-अलग टॉपिक की प्लेलिस्ट भी है, आप प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और एक प्यारा सा कमेंट, आपको लगता है कि हमारी चीजें आपके लिए कारगर साबित हो रही हैं तो आप चैनल की चीजों को अपने साथियों के साथ शेयर कर दें या कोई कमेंट लिख दें। मेरे स्टडी ग्रुप से जुड़ने के लिए आप निन्यानवे अट्ठाईस नौ सौ तीस नौ सौ सतहत्तर पर व्हाट्सअप एसएमएस करें। Double nine two eight two eight nine three zero nine double seven ये मेरा नंबर है, इस पे व्हाट्सअप एसएमएस करें। चलिए तो पिछहत्तर is the right answer forty three का। लास्ट वाली देखिए, चौवालीसवां क्वेश्चन देखिए, नीचे दी गई कौन सी संख्या चौबीस से पूरी तरह विभाजित करने योग्य है? चौबीस से पूरी तरह ये विभाजित करने योग्य है क्या? तो आप चौबीस का पहाड़ा कैसे जांचेंगे भाई? चौबीस का देखिए, चौबीस का भाजकता का नियम क्या होता है? चौबीस के मैं फैक्टर करता हूं, तीन गुणा आठ में मैं इसको लिख लूं, ऐसे दो टुकड़े कर लूं जो आपस में कटे नहीं। आप कहेंगे सर छह चार भी होता है, लेकिन छह और चार आपस में कटता है, तो छह चार नहीं, आठ और तीन। चौबीस का भाजकता का नियम होता है, जिन संख्याओं में तीन का पूरा पूरा भाग जाए और आठ का पूरा पूरा भाग जाए वो चौबीस से कटती हैं। तो नीचे दी गई संख्या को चौबीस से विभाजित करने योग्य है। चौबीस का भाजकता का नियम देखना है तो आप तीन का और आठ का नियम देखेंगे। अब मैं तीन से देखता हूं, तीन के लिए क्या करते हैं, अंकों का टोटल करते हैं। जैसे इसके अंकों को जोड़ के ऐसे मन में ही जोड़ लें आप, अंकों को मन में जोड़ते हैं। जैसे आप कहेंगे कि, कि पहले ऑप्शन में एक प्लस चार ऐसे आप इनको जोड़ लेते, मन में जोड़िए बगैर लिखे ऐसे। मैं ऐसे सिंगल डिजिट टोटल बनाता इनका, तो मन में कैसे जोड़ते, पहले ऑप्शन में एक लेते और चार लेते, पांच हो जाता, सात और पांच बारह और आठ बीस हो जाता। बीस को भी मैं वापस से जोड़ता तो आप कहते सर बीस को हम वापस से जोड़ते हैं तो दो आता है, यानी बीस को भी मैं जोड़ता तो दो आता, दो तीन से डिविजिबल नहीं है, तो पहले ऑप्शन में तीन का भाग नहीं जा रहा। यदि किसी ऑप्शन में तीन का भाग नहीं जा रहा तो अब आपसे कोई ये पूछे कि क्या उस विकल्प में चौबीस का भाग जाएगा, तो आप कहेंगे जी नहीं सर, कभी भी नहीं जाएगा चौबीस का भाग फिर उसमें। और दूसरे ऑप्शन को मैं जांचता, ऐसे ही मैं दूसरे ऑप्शन को जांचता, तो दूसरे ऑप्शन में देखिए इनको मैं जोड़ता, आठ और आठ सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह और पांच जोड़ता तेईस, छह उनतीस होता, फिर उनतीस को मैं वापस से जोड़ता तो ग्यारह होता, ग्यारह में तीन का भाग नहीं जाता, तो बी ऑप्शन भी आपका राइट आंसर नहीं होता। समझ पाए होंगे क्या कहना चाह रहा है ये सवाल कि जिन संख्याओं में चौबीस का भाग जाए ऐसे नंबर छांटने हो तो आप ये कहेंगे कि सर हम उन नंबरों को टारगेट करते जिनमें तीन का पूरा भाग जाता है और आठ का भाग जाता है। तो पहले मैंने तीन से ऑप्शन को जांचा, दो ऑप्शन तो तीन से ही बाहर हो गए। अब देखिए सी ऑप्शन में देखिए, सी ऑप्शन में आप कहते हैं सर चार और तीन सात होता है, सात और नौ सोलह होता है, सोलह और सात तेईस, छह उनतीस होता है। क्या इसमें तीन का भाग जा रहा है क्या? आप कहेंगे सर इसमें भी तीन का भाग बिल्कुल नहीं जा रहा, बिल्कुल भी नहीं जा रहा। आप ऐसे चार प्लस तीन करते सात होता, फिर नौ करते, फिर वो सोलह होता, फिर उसमें सात जोड़ते तो सोलह और सात तेईस होता, छह उनतीस होता, फिर उनतीस को वापस से जोड़ते ग्यारह। तो तीन से पहला ऑप्शन तीन से भाजित नहीं था, दूसरा नहीं था, तीसरा नहीं था, तो चौथे ऑप्शन में शर्तिया चौबीस का पूरा पूरा भाग जाएगा। तो ऐसे जांचते हैं भाजकता को। जो बयालीसवें नंबर का क्वेश्चन था और जो आपके चौवालीसवां प्रश्न था वो एक सी ही कैटेगरी के थे, बस भाजकता आपको आनी चाहिए थी, आप उन्हें कर पाते।
तो ये कुछ प्रश्न थे जो हर बार यूपी police constable पेपर में रिपीट रहे थे। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियो हैं, उनको आप जांच कीजिए या इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कीजिए, वहां पे नई लेटेस्ट वीडियो के रिकॉर्डेड कोर्स भी ले सकते हैं सौ पचास रुपए में। बाकी आप प्लेलिस्ट के टॉपिक वाली वीडियो देखिए, मैथ रीजनिंग डेढ़ सौ नंबर की आने वाली है और आप उन डेढ़ सौ में मैक्सिमम स्कोर कर पाएंगे, इस बात को पक्का मानिए। यदि आप हमारे साथ जुड़े रहे तो आप भी कमाल कर देंगे आने वाले दिनों में मैथ्स और रीजनिंग में। तो इसी के साथ मैं विदा लेता हूं, फिर से हाजिर होऊंगा आपके लिए और मैथ और रीजनिंग की बेहतरीन वीडियो लेकर। तब तक खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए।